हाई गाईज, वालकम बैक टू मैं चानल, मैं हूँ संचीता और आज मैं आपके साथ शेर करूँगी आप कैसे अपने डाक अंडराम्स को वाइटन और ब्राइटन कर सकते और वो भी 100% नैच्रल तरीके से चलिए वीडियो को एक लाइक करके और चानल को सब्सक्राइब करके वीडियो को देखना स्टार्ट कीजिए तो डाक अंडराम्स को वाइटन बनाने के लिए आपको बस फॉलो करना है दो सिंपल स्टेप जिसका पहला स्टेप है स्टेमिंग तो सबसे पहले आप एक छूटा सा टावल लेकर उसे गड़म पानी में डिप करके अपने अंडराम्स को इस तरह से स्टीम दीजिए 2-3 मिनट तक इस तरह से अंडराम्स को गरम पानी से स्टीम देने से अंडराम्स के जो पोर से बो ओपन हो जाएंगे जिससे आपके अंडराम्स के जो डाकने से बो जल्दी रेमोव हो जाएगा तो 2-3 मिनिट तक ऐसे स्टीम देने के बाद अब हमें बनाना है स्पेशल अंडराम्स वाइटिनिंग पैक जिसके लिए आपको बस लेना है दो चमच बेकिंग सोडा फिर इस पे डाल दीजिए एक चमच पोटेटो जूस यानि की आलू का रस एक चमच रौ मिल्क और एक चम क्यों dan कर इस तरह से अपने अंडराम्स को रभब कीजिए दो मिनट तग गाइस यहां पड़ मैंने अंडराम्स वाइटिनिंग पैक बनाने के लिए जो जो इंगेशल ब्लीच की तरह काम करता है जो आपके अंडराम्स के डाक्निस को दूर करने के लिए बोहुत ही स पंधा मिनिट के लिए छोड़ दीजिए और 10-15 मीन बाद नॉमल पानी से अंडराम्स को वश कर लीजिए और उसके बाद आप देखेंगे इसकी पहली इस्तिमाल से आपके डाक अंडराम्स कितना वाइट इन हो चुका है और अच्छे रिसल पानी के लिए आप इसे हफ्ते म को फॉलो करने के साथ साथ आपको धान रखने कुछ चोटे-चोटे चीजों के उपर जिससे आपके अंडराम्स फिर से कभी डाक नहीं होगा जैसे के आप कभी भी अंडराम्स के हेर रिमोब करने के लिए हेर रिमोबल क्रीम का इस्तमाल ना करे इसके बदले आप रेजर कर सकते हैं या फिरा वैक्सीन भी कर सकते हैं नमबर टू आप अपने अंडरामस पर डीयो का इस्तमाल कभी ना करे उसके बदले आप यूजा कर सकते हैं तो guys इता मेरा आज का वीडियो जिसे आप फॉलो करके आप अपने डाक अन्राम्स को वाइटन और ब्राइटन कर सकते बहुत एजिली So guys आप लोगों को वीडियो कैसा लगा मुझे नीचे कॉमेट करके जरूर बताना और अगर आपने को को वीडियो अच्छे लगता है तो पीज वीडियो के एक लाइक कर देना मेरे चानल को भी सब्स्प्राइब कर लेना इस तरह की और भी अच्छे चे वीडियो को देखने के लिए तो चलिए मैं संचिता आपसे मिलती हूँ नेक्स वीडियो में तब तर के लिए टेक केर और बाई